आज हम आपको सिखाएंगे आप गरपे माटन सीख कबाब फ्रोजन मीट से कैसे बना सकते हैं जो मीट आपको फ्रिज में रखाया काफी दुन से उसका कबाब यूजली नहीं बनाया जाता है क्योंकि वो उसमें बाइडिंग पावर्स नहीं होते हैं आप पहली बार वीडियो देखेंगे यूटूब पे जहां पर हम आपको सिखाएंगे कि आप फ्रोजन मीट से कैसे बना सकते हैं कबाब और वो नहीं गिरेंगे सीख से अच्छी तरीके से बन जाएंगे कमर्शली भी ऐसे बनाया जाता है यहां पे हमने मटन लिया है माज एक किलो और आप यह वीडियो पूरा एंड तक देखेगा कोई भी स्टेप जो है स्किपने कीजेगा हम आपको ट्रिक्स दिखाएंगे इसमें किस तरीके से आपको बाइंड हो जाएगा यह अच्छी से अब आपको दिखाया है वीडियो से साथ में आपको लिया है सोया चंक्स या न्यूट्री तक बोलते हैं एक कप जो हम चाय काप पीते हैं उससे एक कप लिया है एक केजी मीट को हमें तक्रीबं 15 कबाब बन गए थे अब हम जो न्यूट्री है इसको उबा लेंगे पहले और इसको एक से दो मिनट तक उबलने देना है इसे सॉफ्ट हो जाते हैं थोड़ा स्वेल अप हो जाते हैं और क्लीम वगारा भी हो जाते हैं तो इसलिए आप स्क्वीज करना है तो आप जब न्यूट्री निकाल के रख देंगे सारा पानी आप इसको निचोड दीजेगा और फिर हम इनको एक साथ चॉप करेंगे मीट और न्यूट्री को तो यह तरीका जो है जब कमर्शली आप बाजार मिलाते हैं कबाब उनमें यूज किया जाता निकाल के रख दी लाल मिर्च या वजल मर्श वांगन एक चुटी चमच डालिए इसमें हल्दी या लेदर एक चुटी चमच चार चोटी इलाइची निक्चेल के दाने मीट मसाला एक चुटी चमच अगर आपके पास नहीं है तो गरह मसाला वह भी डाल सकते हैं जिंजर अधी चुटी चमच नमक टेस्ट की साबसे अज्जस करेंगे आप और जिंजर गालिक पेस्ट या सिदे गालिक भी एक चमच और तीन बड़ी इलाची या बुड़ल के दाने जीरा या जूर एक चुटी चमच तो जो हमने फूट प्रसेसर में चिते डाली है इसमें हम इस इस तरीक से आपको करते रहना है इसको चॉप जो तक नहीं बहुत फाइन हो जाए यहां पर हम कोरियंडर फ्रेश कोरियंडर रहें दानवल डाल रहें एक कप इसकी समेल भी अच्छे रहेगी टेस्ट भी अच्छा आएगा और टेक्च्चर भी अच्छा हो जाएगा तो यहां पर देखे कितना finely आपको यह चॉप करना यहां पर महनत का काम है क्योंकि यह finely chop होगा तब अच्छे कबाब बनेंगे अब देखे अब निकाल के रख दिया है एक बड़े से प्लेट पे आप रख सकते हैं या ट्रे पे रामी पे आप हम डाल रहे हैं जीरा या जीर ए अब आपको अच्छे से इसको मसल मसल के मिक्स करना है अंडों को मीट के साथ ताकि इसमें बैलिंग पावर्स और जाधा एन्हांस हो जाएं अगर आप फ्रोजन मीट को अदरवाइस कितने भी अंडे डाल देया कुछ भी आड़ कर दे उसमें जो कबाब है वो हमेशा सीख अब आपको बिल्कुल भी ने लगेगा कोई ने बता सकेगा आपको कि न्यूट्री का टेस्ट है आपको यह जो आपका रिस्ट है उससे पाम जो है उससे इसको मसल ना है ताकि जो अंडे हमने इसमें आड़ किये हैं वो भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं एक से दो मि आप एक बार जरूर ट्राइ की जाए गए रेस्पी और देखिएगा कितना डिफर्ट बनता है बहुत जाए टेस्टी बनता है यह देखिए हमने अच्छे से इसको मिक्स किया है आप देख सकते हैं अब आपको एक ट्रांसफर करना है एक बोल में क्योंकि इसको फ्रिज मे नहीं बनाएंगा इस तरीके से तो हमने चार गंटे इसको फ्रिज में रखा है तो चार गंटे बाद ही देखिए इनमें बाइंडिंग पावज आ चुके हैं अब अच्छे से बाइंड होगा और गरेगा नहीं सीख से बिलकुल भी आप देखेंगे और भी बनाएंगे हम क अब आपकी सीख लिए हैं ठंडा पानी अब साथ में रखेंगा हमेशा काफी अवेलिबल क्योंकि इसमें पानी का बहुत होता है पहले आप हाथ को डूब होएंगे पानी में इस तरीके से फिर आप इस मीट में से मिंस में से एक मतन बाल जो है वो पिंच करेंगे ज्याद बंद कर देंगे इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे स्टिक कर देंगे ज्यादा ओपर की तरफ नहीं नीचे की तरफ यह देखिए कर देंगे इसको एक तरीके से बंद और फिर अगले साइड से टर्न कर देंगे सीख को और आप इस कबाब को आपको लंबा करते जाना ह और आपको हर बार साथ में ही पानी में हार डूब होना है ताकि ये अच्छे तरीकी से स्टिक हो जाए पानी से और अच्छे तरीकी से स्टिक होता है तो आपको बार बार इसको हार डूब होना है पानी में और लंबा करना है इस कबाब को जो आपकी चारू फिंगर्स है और जो थम है आपका उसके मदद से आपको यह लंबे करते जाना है यह देखिए इस तरीके से गोल करके आपको लंबा बनाना है यह कबाब फिर बनाने के बाद आप इसके एजिस जो है वो प्लेन कीजेगा और ठंडे पानी में हार डालके फिर इसकी उपर जो सर्फेस है कबाब की वह एंटाँ आउट कीजएगा इस तरीके से तो इसमें कुछ भी ऊपर लॉंपत में रहेंगे अब आप इसको गया पर सक्ते हैं तेया है या तो अगर चाहे तो वह बाबड की तरह भी तैयार कर सकते हैं सीख पे भी उस तरीके से तढार करनेका इसको फ्राय जहारेके अगर आप ग्रिल्ल पे तयार कर रहे हैं तो फिर आप खा सकते हैं नॉमली भी यह ग्रिल्ल कबाब तो यहां पर देखिए यह हमें हर तरफ से करना है फिरा जब तक नहीं देखिए यह डाक ब्राउन स्पोर्ट इसमें आ जाए यह देखिए बर्न मार्क्स ना जाए अब हमारे पास यह कबाब है अब हम इनको खोलने के लिए आपको सिर्फ इतना करना है कि ठंडे पानी में हार डालना है और फिर ट्विस्ट करना है कबाब को तो यह खुल जाएगा कि यहाँ पर और आप में इसको इज़ко इवन आउट कर रहे हैं तो सेमें आप आप यह त्रॉण कने के लिए कहीं सीख से निकालने के लिए कबाब sun गोल गोल करना है तो वह भाहर आ जाएगा अब हमने एजिस भी काड़ दिये हैं इसके अब हम फ्राइ करेंगे यह हमने लिया है मस्टर्ड आइल या कुष्यू तील एक फ्राइंक पैन में यह आपको डी फ्राइए यहां पे इसलिए अच्छी कॉन्ट्री में आपको आइल चाहिए यहां पे अब जब बहुत गरम और बाद में यूज करना वो भी आप कर सकते हैं आप एक अबाब बना के रख दीजें फ्राइ करने के बगेर आप जब बनाएंगे सीक से उतारेंगे तो आप किसी भी पॉलिथीन में या जिप लॉक पाउच में इसको रख सकते हैं फ्रीजर में तो यह 15 दिन तक आराम से आपको फ्रीजर में रहेंगे उसके बाद यूज करने से पहले आप इस तरीकी से फ्राइ करेंगे सेम वे में और फ्राइ करके निकाल के खाएंगे आपको यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी और काफी ज़्यादा हेल्फुल है क्यूंकि गर में काफी बार हमें मीट होता और उसे कबाब नहीं बन सकता है अब आप फ्रोजिन मीट से भी कबाब बना सकते हैं बहुत यह आसानी से गर में तो यह वीडियो ज़रू ट्राइ कीजेगा